नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज आप इस वीडियो में सीखेंगे हम compost खाद कैसे तैयार करते हैं और वो भी बढ़िया तरीके से। दोस्तों अगर ये खाद अपने खेतों में आप डालते हैं तो इससे हमारी जो पैदावार बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को ज़रूर subscribe करें और वीडियो को शेयर भी ज़रूर करें। तो दोस्तों आज आप सीख रहे हैं कि हम compost खाद घर में कैसे तैयार करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपने क्या करना है, एक बाल्टी लेनी है, प्लास्टिक की बाल्टी ले लो या आप खड्डा खोद सकते हैं अगर बाल्टी नहीं है तो। उसके बाद आपने क्या करना है, बाल्टी में अपने सबसे पहले तो डालनी है मिट्टी। तो पहले हम मिट्टी की परत बनाते हैं। और दोस्तों अब इसके बाद हमने मिट्टी तो हमने डाल दी। अब मिट्टी डालने के बाद हमने क्या करना है, इसमें घास डालनी है। जैसे गले से घर घर की सब्जियां हैं, जैसे घर का कूड़ा करकट है, जैसे सब्जियां होती हैं, हरी सब्जियां हम फेंक देते हैं। आपने उस अगर केले, जैसे केले के छिलके हैं तो वो भी आप डाल सकते हैं। अगर आपके पास और कोई चीज़ है, कोई जो भी गली सड़ी घर में कूड़ा करकट होता है वो आपने इसमें डाल देना है। और इसके बाद फिर हम मिट्टी डालेंगे। अगर और पत्ती हैं तो आप और भी डाल सकते हैं। तो दोस्तों आपने मिट्टी डालनी है, जो आपने पत्तियां डाली वो मिट्टी ढक जाए। अगर बारिश वाला मौसम नहीं है, जैसे बरसात का मौसम है, तो इसमें आपको पानी डालने की ज़रूरत नहीं है, या बाहर रख दो पानी, इसमें और बारिश होगी पानी रह चला जाएगा और ये गल जाएगा। और दोस्तों इसके बाद क्या करना है, अगर पशुओं का गोबर है तो आप वो भी डाल दें इसमें। तो अब हम पशुओं का गोबर भी डालेंगे। तो दोस्तों हमने गोबर भी डाल दिया और इसके बाद फिर हम मिट्टी डाल देंगे।
और अब हमने मिट्टी से भर दिया। अब हम इसको अगर पानी है तो पानी इसमें आप छिड़का दें, या पानी अगर बारिश होने वाली है तो बारिश में इसको रख दें, पानी भर जाएगा। आपने इसमें पानी छिड़का देना है। पानी छिड़काने के बाद इसको आपने पैंतीस चालीस दिन के लिए बाहर छोड़ देना है, ऐसे खुले में। तो दोस्तों अब हम इसको पैंतीस या चालीस दिन के लिए छोड़ देते हैं और इसमें हम थोड़ा सा पानी छिड़काव कर देते हैं। तो दोस्तों अब हम इसमें पानी का छिड़काव करेंगे। तो दोस्तों इसमें मैंने काफ़ी खुला पानी डाल दिया है। अब क्या होगा कि पानी जो होगा इसके अंदर रच जाएगा और इसको हमने अब साइड में रख देना है। और दोस्तों अब हम इसको पैंतीस दिन के लिए छोड़ देंगे इसको यहीं पर। अब जैसे बीच बीच में अपने क्या करना है, इसमें थोड़ा और पानी डालते रहना है, जिससे जैसे ये पानी रच जाता है। जैसे अभी आपके सामने ये पानी रच गया इसके अंदर, तो इसके अंदर मैं और पानी डाल देता हूँ। आपने थोड़े दिनों के बाद जैसे देखना है कि बारिश नहीं हो रही है तो आपने फिर से पानी को इसमें, क्योंकि दोस्तों मानसून के सीज़न में अगर खाद बनाते तो वो खाद बहुत जल्दी बनती है। जैसे ये पानी सूख गया, आपने देखा, अब हम इसमें और पानी डालेंगे। तो दोस्तों अब हम इसको पैंतीस चालीस दिन के लिए यहीं पर छोड़ देंगे और उसके बाद देखेंगे कि हमारी खाद बनी है कि नहीं। तो दोस्तों तब के लिए आप वेट करें। तो दोस्तों अब हो गए हैं इसमें पैंतीस दिन हो गए हैं और पैंतीस दिन के बाद हम अब देख रहे हैं कि हमारी खाद बनी है नहीं बनी है। तो दोस्तों क्या करना है, सबसे पहले तो हम देखते हैं। तो ये बाल्टी है, बाल्टी को हमने देखा, तो अब इसको निकालते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं ये जो हमारी खाद है बनकर तैयार हो गई है और इसके अंदर अगर जो पत्तियां रह गई हैं, अब इसको मैं पूरे को गिरा देता हूँ। तो दोस्तों आपने देखा कि हमारी जो खाद है वो बनकर तैयार हो गई है, आप देख रहे हैं, और इसको मैंने नीचे गिरा दिया है। अब मैं इसकी पत्तियां जो हैं इसके अंदर बच गई हैं, इनको फिर से डाल दूंगा, पुनः की पुनः हम खाद बना सकें।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारी जो खाद है वो बनकर तैयार हो गई है और खाद हमारी बिल्कुल बहुत अच्छी बढ़िया बन गई है और इसके अंदर कोई पत्तियाँ नहीं रही हैं जो बची हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को जो सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों आपने देखा कि compost खाद घर में कैसे बनाते हैं, वो भी बढ़िया खाद जो आप कहीं किसी भी पेड़ को भी लगाओगे या किसी पौधे को लगाओगे तो पौधा बिल्कुल स्वस्थ पैदा होगा। और अगर आप सीड उगाना चाहते हो तो सीड में ये आप यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों जय हिंद, जय भारत।